अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिसपे क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता है, क्योंकि apical ectodermal ridge AER, जिसको हम लोग बोलते हैं डिजिटल मार्जिन लिम्ब बड, मतलब कि वो डिस्टल एंड पे पाया जाता है ना AER, जो कि थिकेंड एरिया था, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट था लिम्ब के डेवलपमेंट के लिए, तो उसके बारे में हम लोग कुछ चीजें जान लेते हैं AER के बारे में। Proliferation of mesenchyme cells, mesenchyme cells को ये प्रोलिफरेट कराता है, क्योंकि जब ये रेस्ट्रिक्टेड रहता है तो जो ये प्रोग्रेस जोन मीसेनकाइम सेल्स है इनको ये डिफरेंशिएट नहीं होने देता है। हम्म, ये अनडिफरेंशिएटेड फॉर्म में माइटोटिक डिवीजन करती रहती है, तो क्या कराता है, प्रोलिफरेशन कराता है मीसेनकाइम सेल्स का। पहली बात कि ये डिफरेंशिएट नहीं होने। दूसरी बात, ये जो AER था ये एफ जी एफ एट का सिक्रीशन कर रहा था और F G F eight sustain करवा रहा था एफ जी एफ टेन को, और एफ जी एफ टेन का काम क्या है, प्रोलिफरेशन कराना। तो मेंटेन किसको करता है, एफ जी एफ टेन के सिक्रीशन को, और एफ जी एफ टेन का काम क्या है, प्रोलिफरेशन को मेंटेन करना। तो दूसरा काम इसका हो गया। Generating proximal to distal axis, proximal to distal axis बनाने का भी रीजन AER है। अगर AER नहीं होता तो स्टाइलोपोड में ही डिजिट्स का फॉर्मेशन हो गया होता, तो एक ये भी रीजन है। हम्म, तो प्रॉक्सिमल टू डिस्टल लिम्ब बनाता। When mesenchyme cells enter the limb field they secrete F G F ten that induce ectoderm to form apical ridge AER। और ये बनता कैसे AER, जैसे ही मेसेनकाइम सेल्स मतलब, अ, एलपीएम कन्वर्ट होते हैं किसमें, मेसेनकाइम सेल्स में, और ये वो, अ, उनमें क्या बनता है, एफ जी एफ टेन बनता है। एफ जी एफ टेन क्या इंड्यूस कराता है, AER का फॉर्मेशन कराता है। हम्म, the interaction with progress zone for proximal, और AER का इंटरेक्शन प्रोग्रेस जोन से भी होता है। हम्म, maintaining the mesenchyme beneath its proliferating state and enable linear proximal distal shoulder finger growth of the limb. ये मेंटेन करता है मेसेनकाइम सेल्स को कि वो प्रोलिफरेटिंग स्टेट में बच, बना रहे AER, ठीक है, जिससे कि पूरा प्रॉक्सिमल डिस्टल मींस कि shoulder to finger structure limb का ग्रोथ लिम्ब की हो पाए। तो ये होता है AER। अब हम लोग कुछ केसेस देखते हैं, ठीक है। पहला केस, अगर हम लोग AER को रिमूव कर, अगर हम लोग AER को रिमूव कर देंगे तो AER रिमूव हो जाएगा तो लिम्ब क्या हो जाएगी, सीज कर जाएगी, क्योंकि लिम्ब का AER मेंटेन करा रहा था प्रोग्रेस जोन को। अब प्रोग्रेस जोन तो ग्रोथ कर ही नहीं पाएगा ना, तो इसमें क्या हो जाएगा, लिम्ब क्या हो जाएगी, सीज हो जाएगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट केसेस हैं, आप अपने ध्यान से पढ़िए। हम्म, if AER removed at any time during the limb development, जब लिम्ब की डेवलपमेंट हो रही है और AER सपोज कि इतना डेवलपमेंट हुआ और हमने यहाँ से AER हटा दिया, तो भी क्या होगा, लिम्ब सीजेस, सीज कर जाएगी। Development of distal limb skeleton, क्योंकि डिस्टल प्रॉक्सिमल तो मान लीजिए बना, प्रॉक्सिमल में शोल्डर और ये सब जो स्टार्टिंग की, आ, सपोज, आ, फी-, फीमर है या ह्यूमरस है, ये बना, बनने के बाद हमने सपोज कि AER को हटा दिया, तो क्या हो जाएगा कि जो distal end, distal limb skeleton है वो नहीं बनेगा, लिम्ब सीज कर जाएगी। Condition 3, If extra AER grafted into an existing limb bud, suppose ये लिम्ब बड है, एक AER है और दूसरा AER हमने लगा दिया, तो ऐसे केस में क्या हो जाएगा, क्योंकि AER जहां भी रहेगा वहां पे लिम्ब बड से लिम्ब का ग्रोथ होगा, लिम्ब का फॉर्मेशन होगा। तो ऐसे केस में बर्ड जो होती हैं उनके केस में देखा गया सुपर नुमेररी, सुपर नुमेररी मतलब कि एक के मतलब दो चीजें, दो चीजें ऐसे दिखना, super numerary structure wing, wing duplicated, है ना, डुप्लीकेशन हो जाएगा विंग्स का। अगर एक AER की जगह पे एक AER ऑलरेडी लगा, दूसरा AER लगा दिया गया, तो दोनों AER अपने पीछे प्रोग्रेस जोन बना के क्या करने लगेंगे, ग्रोथ करने लगेंगे। तो ऐसे केस फोर लिम्ब होते हैं वहां पे विंग्स बनते हैं, तो ऐसे केस में विंग्स क्या हो जाएंगे, डुप्लीकेट हो जाएंगे, सुपर नुमेररी स्ट्रक्चर फॉर्म्ड हो जाएंगे, usually towards the distal end of the limb. कहाँ पे, डिस्टल एंड पर, प्रॉक्सिमल तो ग्रोथ करेंगे, है ना, तो स्ट्रक्चर हमें डिस्टल एंड पे दो स्ट्रक्चर ऐसे करके विंग्स के दिखने लगेंगे। Condition four, if leg mesenchyme placed, leg mesenchyme placed directly beneath the wing AER, अगर लेग मीजनकाइम को हम लोग आ, ये AER है, ठीक है, AER के नीचे मान लीजिए ये बॉडी पार्ट है, ठीक है, यहाँ पे फोर लिम्ब बनना था, यहाँ पे फोर लिम्ब, यहाँ पे hind limb, four hind limb के, हाइंड लिम्ब के मीजनकाइम सेल्स को फोर लिम्ब के मीजनकाइम के AER के नीचे रखा गया, ठीक है। तो ऐसे केस में क्या हो जाएगा, ऐसे केस में क्या हो जाएगा कि distal hind limb structure to develop at the end of limb, ठीक, मतलब क्योंकि जो मीजनकाइम सेल्स है वहां पे क्या आ रहा है, वहां पे तो टी बी एक्स फोर आ रहा है, ठीक है, टी बी एक्स फोर जब आएगा तो हाइंड लिम्ब का फॉर्मेशन होगा, तो क्या होगा कि जो डिस्टल एंड है वहां पे क्या हो जाएगा कि हमें टो दिखने लगेगा, जहां पे हमें फिंगर दिखनी चाहिए थी, क्योंकि AER, देखिए ए, इसका मतलब क्या हुआ कि AER तो दोनों के ही केस में एक जैसा है, ठीक है, AER की बात नहीं है, जो मीजनकाइम है वहां पे टी बी एक्स फोर और टी बी एक्स फाइव का मतलब एक्सप्रेशन हो रहा था, तो मीजनकाइम एक इंपॉर्टेंट ये हो गया कि मीजनकाइम कौन सा है, वो भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। अब इसके बाद condition five, if mesenchyme placed farther from the AER, अगर AER से हम दूर कहीं, मान लीजिए ये AER है और ये स्ट्रक्चर बॉडी स्ट्रक्चर है, अब हमने कहीं ए मीन्स की जो मीजनकाइम सेल्स हैं उनको हमने कहीं दूर रख दिया, तो दूर रखेंगे, the hind limb leg mesenchyme become integrated into wing structure. कहने का मतलब ये है कि अगर मीजनकाइम को हम थोड़ा सा दूर AER से रखते हैं, तो क्या होगा कि जो वहां पे सपोज कि The hind limb leg mesenchyme है तो leg mesenchyme integrated wings structure बनाए, क्योंकि उसको फिर वहां से क्या मिलने लगेगा, मीन्स कि यहाँ से जैसे सपोज कि यहाँ पे फोर लिम्ब के केस में T B X T B X five हो रहा है और फोर हाइंड लिम्ब के केस में टी बी एक्स फोर हो रहा है, तो उसको यहाँ से भी सिग्नल मिलने लगेगा। तो इसके केस में क्या होगा कि दोनों स्ट्रक्चर इंटीग्रेटेड स्ट्रक्चर बनने लगेगा अगर हम सही पोजीशन पे नहीं रखते हैं, ठीक है। इसके बाद if limb mesenchyme replaced by non limb mesenchyme beneath the AER, अगर लिम्ब मीजेनकाइम जो है उसको हम किसी दूसरे मीजेनकाइम से रिप्लेस कर दें जो कि लिम्ब मीजेनकाइम नहीं है, तो ऐसे केस में क्या होगा कि लिम्ब AER रिग्रेस कर जाएगा, लिम्ब डेवलपमेंट सीज कर जाएगा, क्योंकि लिम्ब मीजेनकाइम के पास ही तो टी बी एक्स फोर और टी बी एक्स फाइव था। अब सपोज कि कोई ऐसा ही कहीं का भी टिश्यू उठा के हमने रख दिया तो उसके पास आ, वो मीन्स की मॉर्फोजेनी नहीं है, वो ट्रांसक्रिप्शन फैक्ट्री नहीं है कि वो लिम्ब बना पाए। तो AER ऐसे केस में AER भले ही है, AER तो है, लेकिन प्रोग्रेस जोन में जो मीजेनकाइम है उसमें टी बी एक्स फोर या टी बी एक्स फाइव के जीन ही नहीं है, मतलब वो एक्सप्रेस ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर ही नहीं है, तो कुछ भी नहीं बन पाएगा, AER रिग्रेस कर जाएगा, AER मतलब AER खत्म हो जाएगा और लिम्ब सीज कर जाएगी, ठीक है। फिर कंडीशन सेवन क्या है, AER replaced by F G F bead. अगर हम AER को एफ जी एफ बीड से वो कर दें, क्या कर दें, रिप्लेस कर दें, और AER क्या सिक्रीट कर रहा था, AER सिक्रीट करता था एफ जी एफ एट, अगर हम इसको एफ जी एफ से रिप्लेस कर दें AER को तो भी क्या हो जाएगा, जो काम AER सिक्रीट करके जो भी चीज़ें कर रहा था वो चीज़ें अगर हम किसी बीड में रख के उस सिक्रीशन से बीड को मीन्स की इनोकुलेट करके रख दें तो नॉर्मल विंग्स का फॉर्मेशन होगा, ठीक, क्योंकि जो जो काम AER कर रहा था वो एफ जी एफ कर रहा है। कंडीशन एट, क्योंकि AER भी तो एफ जी एफ ही सिक्रीट कर रहा था ना। Condition eight, if beads containing F G F ten, अगर beads F G F ten containing है, placed ectopically beneath the flank ectoderm, मतलब सपोज कि ये है यहाँ पे बनने वाली थी, अब क्या किया गया कि कुछ बीड्स लिए गए और एफ जी एफ टेन के बीड्स यहाँ पे रख दिए गए, एक्टोपिकली मतलब कि उस पोजीशन से हटा के अलग लोकेशन पे रखा गया, beneath the flank region, flank region के केस में। तो क्या होगा कि ऐसे केस में जब एफ जी एफ का सिक्रीशन, मतलब एफ जी एफ ही तो एफ जी एफ ही तो AER बनवा रहा था, एफ जी एफ ही तो मीजेनकाइम करवा रहा था, तो अगर ऐसा हो जाएगा तो फिर क्या हो जाएगा कि एफ जी एफ टेन की वजह से एक्स्ट्रा लिम्ब इमर्जेस हो जाएंगे, मतलब यहाँ तो लिम्ब बन ही रहे थे, यहाँ भी बीट रख दिया, यहाँ भी लिम्ब बनने लगे, क्योंकि मेन रोल तो एफ जी एफ ही कर रहा था, AER भी बनवा रहा था F G F, F G F ही मीजेनकाइम का प्रोलिफरेशन भी करा रहा था, और जब ये दोनों चीजें होने लगेंगी तो AER बनेगा तो एफ जी एफ एट भी बनेगा, तो इसलिए क्या हो रहा है कि ये एक एक्स्ट्रा इमर्ज कर जाएगा।
If FGF secreting bead placed in, uh, placed to induce ectopic limb between, uh, chick hind limb और fore limb। अब ये बताइए कि क्या किया गया, FGF secreting beads हैं उनको प्लेस किया गया टू इंड्यूस एक्टोपिक लिम्ब, ऐसी जगह पे प्लेस किया गया कि कोई एक अलग से एक और लिम्ब का डेवलपमेंट हो और उनको बीच में सेंटर में रखा गया है फोर लिम्ब और हाइंड लिम्ब के बीच में। तो if centre expressed anterior of the limb TBX5 और posterior of the TBX4 into posterior limb resemblance the hind limb make chimeras. मतलब कहने का ये है कि अब भाई बीच में कहीं FGF, अ, ये रख दिया गया, ठीक। अब यहाँ पे TBX4 का भी मतलब मीसेनकाइम सेल्स का भी, अ, उसको, अ, मिल रहा है ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर और इधर का भी मिल रहा है, हम्म, दोनों तरफ का मिलेगा तो फिर एक क्या होगा, एंड तो ऐसे केस में एक काइमेरास का डेवलपमेंट हो जाएगा, ठीक है। अगर सेंटर में रखेंगे और दोनों के, आ, वो मिल रहे हैं, एक्सप्रेशन मिल रहे हैं TBX4 और TBX5 का, तो काइमेरास, काइमेरास मतलब कि दो चीज़ों को, दो चीज़ें मिला के जो कोई एक स्ट्रक्चर बन जाता है उसको काइमेरास बोलते हैं। दो चीज़ें, जैसे हम लोगों ने जर्म लाइन काइमेरास ड्रोसोफिला में पढ़ा था, तो क्या हो रहा है कि यहाँ पे काइमेरास स्ट्रक्चर बनेगा। When ZPA tissue taken and transplanted to position on the anterior side of the another limb, तो ऐसे केस में क्या हो जाएगा, तो वो तो आपको पता ही है कि ऐसे ऐसे एक बना, मीन्स की, स्ट्रक्चर बनेगा और डुप्लीकेट डिजिट्स हो जाएंगे, मतलब दो हैंड्स टाइप का स्ट्रक्चर दिखेगा, डुप्लीकेट डबल्ड हो जाएंगे, the number of digits resulting wings is doubled, है ना, डबल डिजिट्स मिल जाएंगे। तो ये था AER के बहुत इंपॉर्टेंट म्यूटेशन केस, ठीक है। अब हम लोग कुछ क्वेश्चन देखते हैं। In context the proximal distal growth and differentiation of tetrapod limb following experiment were visualised. मतलब कि डिस्टल, प्रॉक्सिमल डिस्टल ग्रोथ और डिफरेंशिएशन टेट्रापोड लिम्ब में देखा गया, तो कुछ एक्सपेरिमेंट विजुलाइज किए गए। क्या किए गए? If the apical ectodermal ridge is removed at any time during the limb development, further development of distal limb skeleton element ceases. अब देखिए ये जितने भी हमने केसेस आपको बताए ये सारे हमने गिलबर्ट बुक है उससे चीज़ें हमने करके बताई हैं और सेम चीज़ें यहाँ पे देखिए पूछा गया, इसीलिए सेंटेंस और जो भी Mutation Cases बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपके एक्सपेरिमेंट के लिए। तो जो लाइन हमने ऊपर वहाँ पे लिखी है सेम लाइन यहाँ पे लिखी है। The apical ectodermal ridge is removed at any time during the limb development, further development of distal limb element is ceases. तो ये हमारा क्या है, ये स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है। हम्म, तो सीज तो कर ही जाएगा अगर हम किसी भी टाइम हटा देते हैं, तो ये तो ट्रू हो गया, ठीक। इसके बाद if leg mesenchyme place directly beneath the wing AER, hind limb structure develop at the end of the limb, ये भी हमारा क्या हो जाएगा, ट्रू।
हम्म, इसके बाद नेक्स्ट क्या है, if an extra AER is grafted onto existing limb, supernumerary structure are formed usually at the distal end of limb, ये भी ट्रू हो गया। हम्म, अब इसमें से बताना था which of the following experiment would be possible to interaction between the, तो समझ गए कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन फोर। हाँ, ऑप्शन फोर इज राइट। A set of experiment that were carried out to demonstrate the effect of apical ectodermal ridge of the chick limb bud on the underlying mesenchyme are enlisted below along with the expected outcome. Removal of AER of forelimb lead to cessation of, ठीक है, अगर हम AER को हटा देते हैं तो सीज कर जाएगा लिम्ब, तो ये तो हमारा सही हो जाएगा। If an extra AER placed in forelimb but duplication of distal region, हाँ तो ये भी ठीक है, है ना, ये डुप्लीकेशन भी हो जाएगा तो ये भी हमारा सही हो जाएगा। If an extra AER placed in the forelimb bud a leg develop instead of, तो ये तो कोई बात हुई नहीं कि अगर हम AER को एक्स्ट्रा कर देंगे तो फोर लिम्ब की जगह हाइंड लिम्ब बनने लगेगा। AER का काम फोर लिम्ब हाइंड लिम्ब बनाना नहीं है, AER का काम है अनडिफ्रेंशिएटेड रखना और मीन्स कि वो किसी भी तरीके से प्रोग्रेस जोन को मेंटेन रखे। बाकी डिसाइड करना मीजनकाइम सेल्स का, क्योंकि T B X four T B X five किसके पास होता है, मीजनकाइम सेल्स के पास होता है, तो ये वाला तो हमारा रॉन्ग हो जाएगा। If AER forelimb bud is replaced with bead soaked with F G F two a normal wing develop, ठीक है, तो एफ जी एफ टू से अगर हम बीड्स को रख देंगे, अगर हम AER हटा भी देते हैं तो भी क्या हो सकता है, डेवलपमेंट हो सकती है। If non limb mesenchyme placed in below the AER, AER direct the mesenchyme, तो ऐसा तो होता नहीं है, मीजनकाइम में ही सारे टीबीएक्स होते हैं, तो ये भी नहीं होगा, तो हमारा इसके अकॉर्डिंग कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, फोर। देखिए क्वेश्चन और है, what would happen as a result of transplantation experiment in a chick embryo where the leg mesenchyme is placed directly beneath the wing apical ectodermal ridge? हो जाएगा a distal hind limb structure develop at the end of limb. ठीक। During the wing development in chick, if apical ecto, इस पर देखिए बहुत क्वेश्चन आते हैं AER पे, तो AER को अच्छे से समझ लीजिए, उसके केसेस को भी समझ लीजिए, ठीक है। During the wing development in chick, if apical ectodermal ridge AER is removed, the limb development ceases, ठीक है। On the other hand, placing a leg mesenchyme directly beneath the wing AER, distal hind limb structure develop at the end of wing, and if limb mesenchyme is replaced by non-limb mesenchyme beneath the AER regress, AER regress, this may be demonstrate that. पहला है a limb mesenchyme cell induce and sustain AER, ठीक है।
ये वाला तो हमारा सही हो सकता सही है, ठीक है। AER को सस्टेन किया जाता है, मतलब AER sustain limb mesenchyme cells induce करते हैं AER को और AER सस्टेन कराता है एफ जी एफ टेन को। The mesenchyme cells specify the type, mesenchyme cells he specify करते हैं किसको, विंग्स या लिम्स क्या बनना है, मेसेनकाइम सेल्स, क्योंकि T B X four T B X five किसके पास है, मेसेनकाइम सेल्स के पास है। If AER is responsible for specifying the type, AER तो रिस्पॉन्सिबल होता नहीं है, ठीक है, तो ये हमारा रॉन्ग हो गया। इसके बाद फिर क्या है, the AER is responsible for sustain outgrowth and development of limb, ठीक, तो इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, हमारा सेकंड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक। अब इसके बाद हम लोग, चलिए इतना हो गया, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब ये सब तो चीज़ें आपने समझ ली कि एंटीरियर, पोस्टीरियर, डोर्सल, वेंट्रल और प्रॉक्सिमल डिस्टल, ये सब हो गया, ठीक। अब एंटीरियर पोस्टीरियर होता है जब, तो फिर कुछ और भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि क्या होना है, डिजिट्स बनती हैं, ठीक है। अब जहाँ डिजिट्स बनी है वहाँ पे क्या हो रहा है, डिजिट्स जहाँ पे ऐसे बन रहा है, अगर तो हम जैसे जब एपोप्टोसिस भी आप पढ़ते हैं तो वहाँ बताया जाता है कि ये जो फिंगर्स के स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, इन डिजिट्स के बीच में एपोप्टोसिस हुआ है। अगर एपोप्टोसिस नहीं होता तो ये डिजिट्स ऐसे नहीं दिखते, हमारा वेब्ड स्ट्रक्चर दिखता, ठीक है, जैसे कि किसका चिक वगैरह का नहीं, नहीं किसी एनिमल का होता है वैसा स्ट्रक्चर, वैसा स्ट्रक्चर दिखता है, ठीक। अब उसके लिए एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है बोन मॉर्फोजेनेटिक प्रोटीन, जिसको कहते हैं शॉर्ट में बीएमपी प्रोटीन। बीएमपी प्रोटीन का एक इंपॉर्टेंट रोल है। बीएमपी शटडाउन AER, जब प्रोग्रेस जोन, सपोज कि मान लीजिए ये क्या है, ये आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे ये लिम्ब बड है, ये AER है, ये ब्लू कलर का AER है। अब AER फॉर्मेशन हो रहा है, जब डिजिट्स बननी है, ठीक है, अब डिजिट्स बननी है, इस तरह से डिजिट्स बननी है सपोज, तो यहाँ यहाँ पे क्या होगा कि क्योंकि AER का काम क्या था, AER का काम था अनडिफरेंशिएटेड सेल्स को रखना, ठीक है। अब जब डिजिट्स बनेंगी तो सेल्स डिफरेंशिएट होंगी, तो डिफरेंशिएट होंगी तो इसका मतलब कि AER को वहां से खत्म होना होगा। तो बीएमपी क्या करता है, AER को शट डाउन कराता है, ठीक है। बीएमपी क्या कराता है, AER को शट डाउन कराता है और शट डाउन कराता है डब्ल्यूएनटी पाथवे सिग्नलिंग के साथ एक्ट करता है, और ये किसके थ्रू होता है, बीएमपी के थ्रू होता है। अब बीएमपी भाई होता तो है, ऑलरेडी पाया तो जाएगा ही, लेकिन वो कुछ समय के लिए काम नहीं कर रहा जब तक ये जो लिम्ब बड है वो प्रोग्रेस जोन में है, ठीक है। जब प्रोग्रेस उसमें कर रही है, ग्रोथ कर रही है, तो उस समय बीएमपी काम नहीं कर रहा है, लेकिन जब डिजिट्स बनेंगे तो बीएमपी काम करेगा, तब वो क्या करेगा, AER को खत्म कराएगा और वहां पे फिंगर का स्ट्रक्चर बनेगा। लेकिन जो ये फिंगर्स के ये वाले स्ट्रक्चर है, यहाँ पे AER होगा, ठीक है, यहाँ पे AER होगा, ठीक है, समझ रहे हैं ना बात को, क्योंकि तभी तो ये ये फिंगर भी, अगर हमारी फिंगर भी ये लंबी लंबी दिख रही है तो ऐसा तो नहीं कि सिर्फ फिंगर के स्टम्प दिख रहे हैं, फिंगर के सिर्फ इंप्रेशन दिख रहे हैं, फिंगर्स दिख रही हैं, तो फिंगर्स के जो एंड हैं वहां भी तो AER रहा होगा, तभी तो फिंगर्स भी लंबे लंबे दिख रहे हैं। हम्म, ये जो इनकी फिंगर्स की लेंथ दिख रही है इसमें भी, तो यहाँ पे मतलब सपोज कि यहाँ पे AER को रिग्रेस किया गया होगा, यहाँ पे स्टॉप किया होगा, यहाँ पे AER होगा, तो यहाँ पे जो AER नहीं हो रहा, इसको खत्म किया जा रहा, उसका रीजन कौन है, बीएमपी। और बीएमपी पाया तो पहले से ही जाता होगा लिम्ब बड में, लेकिन फिर भी वो काम नहीं करता, तो उसको कौन ब्लॉक करता है, उसको ब्लॉक करता है ग्रेमलिन। ग्रेमलिन ब्लॉक बीएमपी, बीएमपी को ब्लॉक करने वाला कौन है, ग्रेमलिन। ठीक, तो Gremlin block BMP signalling so that limb can grow properly. जब बीएमपी पाया तो जा रहा है, लेकिन बीएमपी को रोक के कौन रख रहा है, ग्रेमलिन। ग्रेमलिन ने बीएमपी को रोक के रखा है, लिम्ब प्रॉपर ग्रोथ कर गई। अब इसके बाद फिर जब इंटर डिजिटल स्ट्रक्चर बनना होता है तो उस समय बीएमपी का जो एक्सप्रेशन है वो शुरू होता है, वो एपोप्टोसिस कराता है। तो in express in BMP express in interdigital mesenchyme probably promote the apoptosis. In developing limb, BMP induced mesenchyme cells either undergo apoptosis or to become cartilage producing chondrocyte depend on the stage of development. Means कि BMP की अगर देखें तो दो मेन फंक्शन है, एक काम है एपोप्टोसिस कराना, दूसरा काम है बोन कार्टिलेज टिश्यू का फॉर्मेशन कराना, क्योंकि भाई टिश्यूज इसके बोन्स भी तो बन रही, कार्टिलेज से बोन का भी फॉर्मेशन हो रहा है, तो बीएमपी दो चीज करवा रहा है, एक एपोप्टोसिस करवा रहा है, दूसरा बोन का बोन कार्टिलेज का फॉर्मेशन करा रहा है। हम्म, तो इसमें क्या दिखा रहा है कि the BMP can induce death और डिफरेंशिएशन, दो चीजें करा रहा है बीएमपी, या तो वो डेथ कराएगा और या तो वो डिफरेंशिएशन कराएगा। डेथ कहाँ कराएगा? डेथ कराएगा इंटर डिजिटल पार्ट में, एपोप्टोसिस के थ्रू डेथ कराएगा, या फिर डिफरेंशिएशन कराएगा। डिफरेंशिएशन किसका कराएगा? कार्टिलेज बोन ये जो बन रहे हैं उनका डिफरेंशिएशन कराएगा। The effect of BMP can be regulated by noggin and gremlin, ठीक है, ग्रेमलिन और नॉगिन से इसका इफेक्ट को रेगुलेट किया जाता है। ग्रेमलिन क्या करता है? ग्रेमलिन बीएमपी के इफेक्ट को ब्लॉक करता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये AER है, ये सोनिक हेजॉग है। ये सोनिक हेजॉग कहाँ एक्सप्रेस होता है? जेडपीए रीजन में, ठीक है, जेडपीए रीजन है, यहाँ पे सोनिक हेजॉग की एक्सप्रेशन हो रही है। सोनिक हेजॉग की एक्सप्रेशन एंटीरियर पोस्टीरियर को बनाती है, एंटीरियर पोस्टीरियर बन रहा है तो वहां पे अब देखिए क्या हो रहा है कि बीएमपी को ग्रेमलिन ने इनिबिट करके रखा है। देखिए बीएमपी को ग्रेमलिन ने इनिबिट करके रखा है जब प्रोग्रेस जोन चल रहा है, लेकिन फिर एक टाइम ऐसा आएगा कि बीएमपी ये, ये जो इनिबिशन है वो खत्म हो जाएगा और फिर क्या होगा कि एपोप्टोसिस शुरू हो जाएगी। तो जब प्रोग्रेस जोन में है तो उस समय ग्रेमलिन बीएमपी को इनिबिट करके रखता है, लेकिन जब काम करना होता है तो बीएमपी का काम है या तो डेथ कराएगा या तो डिफरेंशिएशन। डेथ किसकी कराएगा? इंटरडिजिटल सेल्स जो बीच में है उनकी डेथ कराएगा। डिफरेंशिएशन किसका कराएगा? कार्टिलेज बोन का डिफरेंशिएशन कराएगा, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे ये आपको समझ में आया बीएमपी और ग्रेमलिन का रोल। अब जॉइंट्स, अब जॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। जब हमारा हैंड्स बनता है तो वहां पे जैसे ये ऐसा बनता है ये फिंगर्स। तो यहाँ पे आप देखिए, आप अपने हैंड्स के देखिए इस साइड में, यहाँ पे अगर आप अपना फोल्ड करिए हैंड इस तरह से, तो यहाँ पे आपको कुछ उभार जैसा ज्वाइंट दिखता है, है ना, नोट्स जैसा स्ट्रक्चर दिख रहा है, नोट्स जैसा स्ट्रक्चर। आप फोल्ड करके अपने हैंड्स को देखिए तो जहाँ पे फिंगर अटैच है हैंड से, वहाँ पे नोट्स जैसा स्ट्रक्चर दिखता है। तो वो जॉइंट्स का फॉर्मेशन भी एक क्रिटिकल काम है। जॉइंट्स है ये, यहाँ पे फिंगर्स का हैंड से मीन्स जॉइंट्स जो है वो कैसे होता है, उसके लिए भी कुछ चीजें इंपॉर्टेंट हैं। Cell death in limb is necessary for the formation of digits. Digits के लिए सेल डेथ एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। And joints it is mediated by BMP. BMP के थ्रू ये मेडिएट होता है, क्योंकि सेल डेथ किसके थ्रू मेडिएट हो रहा है, बीएमपी के through. The effect of BMP can be regulated by noggin protein and the BMP can be involve in both inducing apoptosis and differentiating mesenchyme cells into cartilage. जैसा कि हम ऑलरेडी बता चुके हैं कि बीएमपी की दो काम है, या तो वो डेथ कराएगा मीन्स कि या तो वो एपोप्टोसिस कराएगा या तो वो मेसेनकाइम सेल्स को डिफरेंशिएट कराएगा कार्टिलेज में, और कार्टिलेज आगे चल के क्या बनाने वाली है, bone. The difference between unwebbed unwebbed chicken foot unwebbed chicken foot and webbed duck foot can be explained difference between the expression of gremlin and a protein antagonize the BMP. मतलब कि एक में वेब्ड स्ट्रक्चर होता है और एक में अनवेब्ड स्ट्रक्चर होता है। चिकन फूड में अनवेब्ड स्ट्रक्चर होता है और वेब्ड स्ट्रक्चर डक में होता है। तो जो ये डक में वेब्ड स्ट्रक्चर दिखता है वो दोनों के डिफरेंसेस को हम किसके थ्रू देख सकते हैं, बीएमपी और ग्रैम्बलिन के एक्सप्रेशन के थ्रू देख सकते हैं। ग्रैम्बलिन है वो ग्रैम्बलिन क्या कर रहा है, बीएमपी के एक्सप्रेशन को एंटागोनाइज कर रहा है, और बीएमपी का काम क्या है, एपोप्टोसिस करना। अगर एपोप्टोसिस नहीं होगा तो डिजिट्स का फॉर्मेशन नहीं होगा। तो मतलब कि जिन दोनों, मतलब क्या हो रहा है कि वेब्ड और अनवेब्ड में डिफरेंशिएट किसके थ्रू किया जा रहा है, बीएमपी के थ्रू किया जा रहा है। अगर ग्रैम्बलिन ने बीएमपी को इनहिबिट करके रखा होगा तो इंटरडिजिटल स्ट्रक्चर नहीं बनेगा, और अगर बीएमपी फ्री होगा तो इंटरडिजिटल स्ट्रक्चर बन जाएगा। ठीक, तो इसको इस एक्सपेरिमेंट से देखा जा सकता है। अब इसके बाद क्या हो रहा है कि ये सपोज बीएमपी है, ठीक, ये भी बीएमपी है, हाँ, तो बीएमपी क्या करता है, जैसे कि हमने बताया बीएमपी के दो काम है, एक एपोप्टोसिस कराना और दूसरा डिफरेंशिएशन कराना। ठीक है, तो ये बीएमपी क्या कर रहा है, कार्टिलेज, मेसेनकाइम सेल्स को कार्टिलेज में डिफरेंशिएट करा रहा है। इसके लिए इसको चाहिए W W N T beta catenin pathway. तो ये यहाँ पे क्या हो रहा है, कार्टिलेज का फॉर्मेशन मेसेनकाइम सेल्स से हो रहा है। ठीक है, अब ये W N T pathway BMP FGF, BMP FGF और W N T beta catenin pathway के साथ एक डिकॉफ प्रोटीन होती है डी के के वन को एक्टिवेट कराती है। लेकिन डब्ल्यू बीएमपी, बीएमपी क्या हो रहा है, बीएमपी एक तो क्या कर रहा है, मेसेनकाइम सेल्स को कार्टिलेज में चेंज करा रही है B W N T beta catenin pathway के साथ मिलके। दूसरा BMP W N T beta catenin pathway और एफजीएफ के साथ मिलके डिकॉफ प्रोटीन, डिकॉफ प्रोटीन को क्या कर रही है, एक्टिवेट करा रही। डिकॉफ प्रोटीन आगे चल के एपोप्टोसिस कराएगा।
अब ये क्या होता है, जैसे ही डिकॉफ एक्टिवेट होता है, और डिकॉफ को एक्टिवेट किसने कराया, डब्ल्यू एन टी, बी एम पी और एफ जी एफ ने मिलकर। लेकिन जैसे ही ये एक्टिवेट होता है वैसे ही ये क्या करता है कि इस पाथवे को इनहिबिट कर देता है। तो अब देखिए हमने क्या बताया, बीएमपी क्या करेगा, बीएमपी या तो डेथ कराएगा और या फिर डिफरेंशिएशन कराएगा, या तो डेथ कराएगा या तो डिफरेंशिएशन कराएगा। डिफरेंशिएशन किसका करेगा, मीसेनकाइम का कार्टिलेज सेल्स में डिफरेंशिएशन कराएगा, या तो ये प्रोसेस होगा या तो एपोप्टोसिस होगा। तो जब ये हो रहा है तो कार्टिलेज का फॉर्मेशन हुआ, लेकिन यहाँ पे देखिए जैसे ही W N T, B M P, F G F ने मिलकर डिकॉफ को एक्टिवेट कराया, जैसे ही डिकॉफ एक्टिवेट होता है ये इनहिबिट कर देता है डब्ल्यू एन टी पाथवे को। जब ये पाथवे इनहिबिट हो जाएगा तो ये वाला पाथवे चलेगा नहीं, ठीक। तो मीन्स कि दोनों में से एक चीज हो रही है, या तो एपोप्टोसिस होगा या तो डिफरेंशिएशन होगा, ठीक है, कार्टिलेज में। तो बीएमपी का काम क्या है, बीएमपी अगर फ्री है, उसको ग्रैमलिन ने ब्लॉक करके नहीं रखा है, तो बीएमपी या तो सेल डेथ कराएगा या तो डिफरेंशिएशन कराएगा। डिफरेंशिएशन कराएगा मीसेनकाइम सेल से कार्टिलेज सेल्स में, और एपोप्टोसिस किसका कराएगा, इंटरडिजिटल जो आ, मतलब पोर्शन बन रहा है वहां पे एपोप्टोसिस कराएगा। एपोप्टोसिस कराने के लिए बीएमपी को चाहिए W N T beta catenin pathway और एफजीएफ की मदद, और ये एफजीएफ कहाँ से मिल रहा है, AER से मिल रहा है, ठीक है। तो ये डिकॉफ को एक्टिवेट कराता है, लेकिन जैसे ही डिकॉफ एक्टिवेट होता है ये उल्टा एक्शन कर देता है, ये इसको इनहिबिट कर देता है। तो ये जब इनहिबिट हो जाएगा तो ये वाला पाथवे चलेगा नहीं, तो अब एपोप्टोसिस सिर्फ चलेगा, या तो ये चलेगा प्रोसेस, मींस कि या तो कार्टिलेज डिफरेंशिएशन होगा या तो एपोप्टोसिस। तो अब यहाँ पे जैसे लिखा था बीएमपी रिसीव एफजीएफ और WNT when AER are present, Dickkopf activated. This protein mediate apoptosis and inhibit the WNT from adding in the skeleton formation. ठीक, तो दोनों में से कोई एक ही प्रोसेस होगा, या तो कार्टिलेज वाला प्रोसेस होगा बीएमपी के थ्रू या तो एपोप्टोसिस होगा, ठीक। तो इस डायग्राम को आप अच्छे से याद कर लीजिए। ये एक्सपेरिमेंट से ये पता लगा कि भाई बीएमपी कितना इंपॉर्टेंट है, बीएमपी कितना इंपॉर्टेंट है, ये एक्सपेरिमेंटल स्टडीज से देखा गया। तो कैसे देखा गया कि एक अर्ली लिम्ब बड लिया गया, उसको फिर क्या किया गया कि आ, उसमें बीट्स रखे गए बीएमपी टू और बीएमपी सेवन के, तो क्या देखा गया कि कॉज हो रहा है apoptosis. Two days later same bead cause the limb bud cell cell to form a cartilage, ठीक। मतलब कि जब बीएमपी टू को, क्योंकि सेम बीएमपी तो है यहाँ पे, बीएमपी एक ही है, लेकिन वही बीएमपी कार्टिलेज भी बना रहा है, वही बीएमपी एपोप्टोसिस भी बना रहा है, लेकिन डिपेंड कर रहा है कंडीशन पे। तो ठीक वही चीज यहाँ पे बताई गई है कि एक डेवलपिंग लिम्ब बड लिया गया, उसमें बीएमपी टू और बीएमपी सेवन को रख दिया गया तो एपोप्टोसिस हुआ, लेकिन थोड़े दिन बाद, दो दिन के बाद देखा गया तो वही बीट्स वही बीट्स क्या कर रहे थे, कार्टिलेज का फॉर्मेशन करा रहे थे। तो क्या देखा गया कि बीएमपी जो बीएमपी सेवन था वो कॉन्ड्रोसाइट कार्टिलेज का फॉर्मेशन करा रहा है, बीएमपी टू जीडीएफ एक और फैक्टर होता है जीडी जीडीएफ फाइव, उसके साथ क्या कर रहे हैं, जॉइंट्स और बोन का फॉर्मेशन कर रहे हैं। बीएमपी एपोप्टोसिस भी कराता है, बीएमपी कार्टिलेज का फॉर्मेशन भी कराता है, क्योंकि कार्टिलेज के फॉर्मेशन में आगे जो हैंड्स में हमारे फिंगर्स में जॉइंट्स दिखते हैं वो भी तो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। तो बीएमपी में ये देखा गया कि जो सेवन बीएमपी सेवन वो कार्टिलेज का फॉर्मेशन कराता है, बीएमपी टू जो है वो क्या करता है, बोन्स और मीन्स की वो भी कार्टिलेज का, इसको भी कार्टिलेज से ही बोन आए हैं, बोन्स और जॉइंट्स का फॉर्मेशन करता है। अगर हम इनका म्यूटेशन कर दें तो जॉइंट्स के फॉर्मेशन में के लिए वो क्रिटिकल म्यूटेशन हो जाएगा, जॉइंट्स के फॉर्मेशन नहीं हो पाएंगे जहां से फिंगर्स जुड़ रहे हैं, फिंगर्स बन रहे हैं। और ये भी एक एक्सपेरिमेंट में देखा गया कि अगर हम G D F five, G D F five एक मीन्स ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है, इसमें अगर हम जीन में म्यूटेशन करते हैं तो एक कंडीशन आती है जिसको बोला जाता है ब्रैकीपोडिया। ब्रैकीपोडिया एक स्टेज है, एक कंडीशन है जिसमें क्या होता है, lack of limb joints, limb joints lacking हो जाती है, जॉइंट्स बनते ही नहीं है। मतलब आपको जॉइंट्स, जैसे हम अपने हैंड्स फोल्ड करते तो फिंगर के बीच में हमें जॉइंट्स दिखते हैं ना, वो जॉइंट्स बनेंगे ही नहीं, उस कंडीशन को कहा जाता है ब्रैकीपोडिया। तो ये कंडीशन कब देखी गई कि जब जी डी एफ फाइव का म्यूटेशन कर दिया जाता है तो उस पेशेंट को ब्रैकीपोडिया हो जाता है, मीन्स कि lack of joint, limb joints. In mice homo homozygous loss of noggin no joints form. तो मीन्स कि ये सब म्यूटेशन कर करके ये बताया गया कि ये सब इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं, जैसे कि नॉगिन है, जी डी एफ फाइव है, बी एम पी है, तो ये सब इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं जॉइंट्स के फॉर्मेशन में। ठीक, अब इसके बाद द, अब यहाँ पे कुछ सेंटेंसेस हम लोग पढ़ लेते हैं। The end of the long bones of human and other mammal contain cartilaginous region is, मतलब कि जब बोन्स का एंड जो होता है, जो भी बोन्स हमारे पाए जाते हैं, सपोज कि मान लीजिए कोई बोन है, इसका जो एंड होता है वो उस रीजन को मैमल्स में क्या कहा जाता है, epiphyseal growth plate. The cartilage proliferate so that bone grow larger, eventually cartilage replaced by bone and growth stop. तो यहाँ पे क्या होता है कि ये लॉन्गर स्टेज पर आ गई और इसके नीचे यहाँ पे एक प्लेट, ग्रोथ प्लेट पाई जाती है। जब ये स्टॉप यहाँ पे होता है ग्रोथ प्लेट में, तब फिर वो लेंथ, लेंथनिंग होनी कम हो जाती है। W N T protein and blood vessels appear to be critical for joint formation. Joint formation के लिए डब्ल्यू एन टी और ब्लड वेसल्स का भी एक इंपॉर्टेंट रोल है। जहां पे आप सपोज जो आपके हैंड में फिंगर जहां से जुड़ रही हैं, जहां पे जॉइंट्स बन रहे हैं, तो उन जॉइंट्स के बीच में तो ब्लड वेसल्स भी तो होंगे, लेकिन अभी तो वो ब्लड वेसल्स वहां पे नहीं है, तभी तो वो जॉइंट्स वहां पे बन पाए। नोड्यूल, जिसको हम लोग नोड्यूल बोलते हैं, जो ये आपको नोट्स दिख रहे हैं, ये नोट्स नोड्यूल बन रहे हैं, जो इनको हम लोग नोड्यूल कहेंगे। तो यहाँ पे ब्लड वेसल्स एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि यहाँ पे ब्लड वेसल्स को रिग्रेस किया जाता है। The mesenchyme will not Form nodules in presence of blood vessels. तो क्या होता है कि नोड्यूल्स, जो भी ये नोड आपको फिंगर्स के बाद में जॉइंट्स दिख रहे हैं, वो नोड्स तब तक नहीं बन सकते जब तक कि वहां ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होंगे। तो ब्लड वेसल्स को क्या होगा, रिग्रेस होना पड़ेगा। तो इसीलिए डब्ल्यू एन टी और डब्ल्यू, ये ब्लड वेसल्स का बहुत क्रिटिकल होते हैं Joint Formation के लिए। मीसेनकाइम सेल्स को नोड्यूल बनाने के लिए ब्लड वेसल्स को रिग्रेस करना पड़ता है। हम्म? WNT can initiate the change in cell adhesion molecule such as N-cadherin. हम्म, अब N, हमने कैडरिन मॉलिक्यूल आपको बताए थे। कैडरिन मॉलिक्यूल का काम क्या होता है कि एक पर्टिकुलर टाइप के सेल्स को ज्वाइन करके उनको बाइंड कर देना। आप इसको एक सिंपल लैंग्वेज में ये समझिए। तो एन कैडरिन मतलब कि नोड्यूल में जो कैडरिन पाए जाते हैं वहां पे मीसेनकाइम सेल्स को बांध के रखे हुए हैं, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं नोड्यूल के फॉर्मेशन में या ज्वाइंट के फॉर्मेशन में। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, द डब्ल्यू एन टी, तो डब्ल्यू एन टी जो पाथवे होता है can initiate the change in cell adhesion molecule such as N-cadherin that cause mesenchyme cell to initiate chondrogenesis. Mesenchyme <clears throat> cell से ही तो नोड्यूल्स बन रहे हैं, तो वहां पे कॉन्ड्रोजेनेसिस मतलब conversion of mesenchyme cell into nodule of cartilage forming tissue. Mesenchyme cells को कार्टिलेज टिश्यू बनाने के लिए कौन इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, डब्ल्यू एन टी पाथवे इनिशिएट कर रहा है कॉन्ड्रोजेनेसिस। कॉन्ड्रोजेनेसिस का मतलब क्या है, मीसेनकाइम सेल से कार्टिलेज फॉर्मिंग टिश्यू बनाना। और इसके लिए इंपॉर्टेंट रोल होता है कि डब्ल्यू एन टी होना चाहिए और ब्लड वेसल्स का रिग्रेशन होना चाहिए और एन कैडरिन होना चाहिए। Placement of these molecules may determine the number, shape, size of condensation. अब एन कैडरिन, जैसा कि हम जब आपको कैडरिन बता रहे थे तो हमने वहां पे बताया था कि जितने ज्यादा कैडरिन होंगे उतना ज्यादा अच्छी बाइंडिंग होगी। सपोज एपिथेलियल सेल्स हैं, उनको ज्वाइन करना है तो भाई एपिथेलियल सेल्स में ई कैडरिन होते हैं, तो ई कैडरिन अच्छे से ज्वाइन करें, हम्म, या रेटिना कैडरिन है तो वहां पे अच्छे से कैडरिन की मतलब साइज मीन्स कि किसी पर्टिकुलर स्ट्रक्चर मान लीजिए बन रहा है, नोड्यूल बन रहा है, नोड स्ट्रक्चर बन रहा है, तो उसका साइज, शेप, नंबर सब किस पर डिपेंड करेगा, एन कैडरिन पर डिपेंड करेगा कि एन कैडरिन कितना है। The placement of these molecules, कौन से molecules, N cadherin molecules may determine the number, shape, size of these condensation, जो कंडेंसेशन हो रहा है। तो एन कैडरिन, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऐसा एक बार क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। Spatio temporal profile of N cadherin expression, place and time in the developing limb. इसका मतलब क्या हुआ कि एक भाई एन कैडरिन स्पेशियो टेम्पोरल, टेम्पोरल मतलब कि एक पर्टिकुलर टाइम पर और एक पर्टिकुलर स्पेस पर ही एक्सप्रेस हो रहे हैं एन कैडरिन। भाई पूरे हैंड में तो एन कैडरिन एक्सप्रेस नहीं हो रहे हैं, जहां पे नोड्यूल जॉइंट्स को बनाना है वहां पे एन कैडरिन की एक्सप्रेशन हो रही है। तो एन कैडरिन की इस एक्सप्रेशन प्रोफाइल को कहा जाता है spatio temporal profile of N cadherin expression.
जिसका मतलब कि किसी पर्टिकुलर प्लेस और पर्टिकुलर टाइम पर एक्सप्रेशन होना डेवलपिंग लिम्ब में, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एनकैडरिन, क्योंकि जॉइंट्स एक पर्टिकुलर टाइम पर बन रहे हैं ना, और जिस टाइम पर वो बन रहे हैं तो उस टाइम पर ही उन एनकैडरिन की एक्सप्रेशन होनी चाहिए और उस प्लेस पर होनी चाहिए जहां पे जॉइंट्स बनने हैं, तो इसलिए एनकैडरिन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। तो आप समझिए कि जॉइंट्स के फॉर्मेशन के लिए बीएमपी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, डब्ल्यूएनटी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, एनकैडरिन इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं, ब्लड वेसल्स का रिग्रेस होना जरूरी है, ये सारी चीजें, ये सारे फैक्टर्स जॉइंट्स के फॉर्मेशन में इन्वॉल्वमेंट करते हैं। ठीक, तो ओवरऑल ये लिम्ब का डेवलपमेंट था। अब अगर हम लोग ऐसे आप इसको एट ए ग्लेंस देखें कि क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो लिम्ब के डेवलपमेंट के लिए T B X, T B X five fore limb के लिए, T B X four hind limb के लिए, एफ जी एफ टेन दोनों में ही चाहिए। ए ई आर का एस्टेब्लिशमेंट बी एम पी है ना, बी एम पी को क्या करके रखा जाता है, ब्लॉक करके रखा जाता है। अगर बी एम पी को ब्लॉक करके ना रखा जाए तो ए ई आर डिफ्रेंशिएट हो कर देगा, ठीक है, तो ग्रैम्बलिन उसको ब्लॉक करके रखता है, लेकिन फिर बीएमपी आगे चल के ए ई आर पे एक्ट करके क्या कराता है, डिजिट्स का फॉर्मेशन कराता है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट हो गया। एस ई आर टू एक और जीन होता है, एस ई आर टू, ये क्या करता है, ए ई आर को लिमिट करके रखता है। जैसे सपोज कि ए ई आर है, है ना, तो ए ई आर अपनी ही जगह पर लिमिट रहता है, ऐसा नहीं कि वो फैल रहा है या वो बढ़ रहा है, वो ए ई आर जहां बन गया वो वहीं का वहीं रहेगा, तो उसकी लिमिटेशन को मेंटेन कर, कौन कराता है, S E R two gene, ठीक है। Progress zone establishment F G F eight, क्योंकि क्या कराता था, एफ जी एफ टेन के सिक्रीशन को स्टैब्लिश कराता था और कुछ केसेस में एफ जी एफ फोर भी होता है, तो इसीलिए हमने ये एडिशनल जीन जो है वो भी हमने लिख दिए हैं। Maintenance of anterior posterior zone of polarizing activity, जो कि क्या प्रोड्यूस करता था, सोनिक हेजॉग करता था। ए ई आर एस्टेब्लिशमेंट बाई, ये तो हमने ऑलरेडी यहाँ बता दिया, ठीक है। तो ये कुछ चीजें हैं जो कि आपको हमेशा दिमाग में रहनी चाहिए जब आप limb डेवलपमेंट पढ़ रहे हैं कि T B X five fore limb के लिए, T B X four hind limb के लिए, बी एम पी अगर डिजिट्स का फॉर्मेशन करना है, S E R A E R की लिमिटेशन रखेगा, मतलब वो मेंटेन रहे ए ई आर अपनी पोजीशन पे। प्रोग्रेस जोन के लिए एफ जी एफ टेन तो चाहिए चाहिए, वो तो चाहिए ही चाहिए, साथ में एफ जी एफ एट और एफ जी एफ फोर हो सकता है। एंटीरियर पोस्टीरियर बनाना है तो Z P A, Z P A क्या सिक्रीट करता है, zone of polarizing activity secrete करता है सोनिक हेजॉग, ठीक है। इसके बाद एक ये क्वेश्चन देख ले, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, जो आपने पाथवे पढ़ा है वो पाथवे अगर आपको याद है तो आप कर लेंगे। अभी हमने जो एक आपको पाथवे बताया बीएमपी, अब देखिए पाथवे जो बताया है, अब इसमें आपको ध्यान रखना। अब इसे यहाँ पे देखिए B M P four, B M P four cartilage का फॉर्मेशन कराता है, बी एम पी फोर कार्टिलेज और W N T beta catenin pathway के साथ कार्टिलेज का फॉर्मेशन करा रहा है। फिर बी एम पी फोर सॉरी बीएमपी क्या कर रहा था, एफजीएफ के साथ मिलके डब्ल्यूएनटी पाथवे के साथ मिलके डिकॉफ का कर रहा था और एपोप्टोसिस कर रहा था। तो पाथवे तो ये पूरा सही है। इसके बाद ये क्या करता था, ये इनहिबिट कर देता था इसको। अब ये वाला तो यहाँ बना नहीं है, लेकिन फिर भी बाकी तो पूरा चीज सही है। अब यहाँ पे देखिए बीटा कैटेन बीएमपी को एक्टिवेट करा रहा, तो ये तो होता ही नहीं है, है ना, बीएमपी तो मिल के काम करते हैं, यहाँ पे ये इसको एक्टिवेट नहीं कराता, ये दोनों मिल के काम करते हैं, तो यहाँ तो ये होगा ही नहीं। हम्म। फिर इसके बाद अगर इस वाले में देखें तो बीएमपी इसको इनहिबिट कर रहा है, तो ये तो एक्टिवेट कराता है, ये भी नहीं होगा। हम्म। इसके बाद इसमें कंफ्यूजन हो रहा है, ठीक है, फर्स्ट और फोर्थ में, तो W N T beta catenin ने बीएमपी को इनहिबिट करा दिया, तो यहाँ पर तो देखिए डब्ल्यू एन टी दोनों मिल के काम कर रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ इनहिबिशन दिखा दिया गया, तो ये तो पहले ही गलत हो गया। फिर ये एफ जी एफ यहाँ पे बीएमपी को एक्टिवेट करा रहा है और बीएमपी फिर डिकॉफ को एक्टिवेट करा रहा है, तो ये तो मान लीजिए सही है कि डिकॉफ को एक्टिवेट कराते हैं बीएमपी और ये दोनों मिलके, लेकिन फिर क्या हो रहा है कि यहाँ पे ये इसको डब्ल्यू एन टी भी तो चाहिए और डब्ल्यू एन टी यहाँ पे इनहिबिट, इनहिबिशन शो कर रहा है, तो इसलिए इस अकॉर्डिंग हमारा ये सही नहीं होगा। हमारा क्या ऑप्शन सही होगा, फर्स्ट, ठीक है।